नमस्कार दोस्तों, ayurvedic naidisha में आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे आप किस प्रकार से अपने गंदे पीले दांतों से छुटकारा पा सकते हैं। यूं तो मनुष्य को कोई न कोई समस्या बनी रहती है, वह अपनी सेहत के मामले में कई बार परेशान भी रहता है। कभी बीपी बढ़ जाता है तो कभी किसी की शुगर बढ़ जाती है। अगर इन सब बीमारियों से बचने के बाद आपको हंसने का मौका मिले तो आप दिल खोल कर हंस सकते हैं, परंतु अगर आपके गंदे पीले दांत हैं तो यह मौका भी आपका बेकार हो जाता है और खुलकर हंस नहीं पाते। परंतु इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप कई तरह के उपाय भी करेंगे। कई बार दांतों की अच्छी तरह से सफाई करने के बाद भी दांतों का पीलापन बना रहता है, जिसके बाद आप डॉक्टर के पास जाते हैं। परंतु आज हम आपको कुछ ऐसे नुस्खे बताएंगे जिसे अपनाकर आप अपने गंदे पीले दांतों को मोती सा चमका सकेंगे। तो बने रहे दोस्तों वीडियो के अंत तक। सरसों का तेल और नमक। अगर आपके गंदे पीले दांत हैं तो सरसों का तेल एक बेहतरीन उपाय माना गया है, क्योंकि Ayurved में भी बताया गया है कि गंदे पीले दांतों को चमकाने में सरसों का तेल बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह आपके दांतों को चमकाने के साथ आपके मुंह के बैक्टीरिया को भी समाप्त कर देता है। अपने गंदे पीले दांतों को चमकाने के लिए आप एक चम्मच सरसों का तेल लें और उसमें एक चुटकी भर नमक डाल लें और इसका अच्छी तरह से पेस्ट बनाने के बाद एक ब्रुश या उंगली की सहायता से अपने दांतों पर रगड़ें और 10 से 5 मिनट के बाद रगड़ने के बाद आप देखेंगे कि आपके गंदे पीले दांत मोती से चमक उठे हैं। कुछ ही दिनों तक ऐसा करने से आपके दांत बिल्कुल साफ और सफ़ेद हो जाएंगे। केले का छिलका। दांतों को सफ़ेद करने के लिए केले का छिलका एक महत्वपूर्ण औषधि है। इसके लिए आप केले के छिलके को छील लें और सफ़ेद वाले हिस्से को दांतों पर रगड़ें और 2 से 3 मिनट तक ऐसा ही करते रहें। फिर आप रोज की तरह ब्रश कर लें। केले में मौजूद पोटेशियम, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम जैसे मिनरल दांतों को सोख लेते हैं। इससे न केवल आपके दांत मजबूत होंगे बल्कि मोती से चमक उठेंगे। बेकिंग सोडा और नींबू। दांतों को सफ़ेद बनाने के लिए नींबू और बेकिंग सोडा एक बेहतर उपाय है। इसके लिए आपको एक चम्मच बेकिंग सोडा ले लेना है और इसमें आधा नींबू मिलाकर इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है और फिर खाना खाने के बाद ब्रश की सहायता से अच्छी तरह से दांतों पर इसे मसाज करें और आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके गंदे पीले दांत सफ़ेद मोतियों से चमक उठे हैं। तो इस प्रकार से ये कुछ टिप्स फॉलो करके आप अपने गंदे पीले दांतों को मोतियों से चमका सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई। अगर पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और साथ में वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और ट्विटर पर अपने दोस्त और फैमिली के साथ शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।